अब बोलिए देवादिदेव आदिनाथ भगवान की जय हो, जय हो, जय हो। आचार्य उमा स्वामी महाराज की जय हो, जय हो, जय हो। समस्त साधु संघ की जय हो, जय हो, जय हो। सभी आरिका माताओं के चरणों में वंदामी, वंदामी, वंदामी। सभी छुल्लक जी छुल्लिका जी चरणों में इच्छामी, इच्छामी, इच्छामी। सभी दीदी जी भैया को वंदना, वंदना, वंदना। सभी को जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र, जय जिनेन्द्र। हम चल रहे हैं तत्वार्थ सूत्र, आचार्य उमा स्वामी महाराज द्वारा रचित तत्वार्थ सूत्र के स्वाध्याय की ओर हम चल रहे हैं, जिसमें हम व्रत विज्ञान समझ रहे हैं। व्रतों के बारे में हमने समझा, फिर व्रतों के भेद समझा, देश व्रत, महाव्रत, उनकी पांच पांच भावनाएं हमने समझी। उसके बाद हमने व्रती का लक्षण समझा। व्रती के फिर लक्षणों के बाद उसके भी भेद, आगार, अनागार, और अब उसके बाद आगे भेद के बाद व्रती के लक्षणों के बाद हमने आगारी गृहस्थ श्रावक के लक्षण देखे थे। उसके बाद अब हम और आगे चल रहे हैं, जिसमें हम जो पांच अनुव्रत देखे उसमें सात सील व्रत हमने जोड़े थे, तीन गुण व्रत और चार शिक्षा व्रत, ऐसे बारह व्रत होते हैं। उनके बारे में आज हम समझेंगे कि अनुव्रत में सहायक हमारे अनुव्रत जो है वो और अच्छे पुष्ट होए, इसलिए हमें और क्या करना चाहिए। तो आचार्य महाराज ने आगे की गाथा बताई हुई है, उसको शेयर करते हैं। हम इक्कीस नंबर की गाथा की ओर चल रहे हैं, जिसमें हम अनुव्रत में सहायक सात सील व्रत की चर्चा हम करेंगे। जो हमने पांच अनुव्रत धारण किए हैं, इन पांच व्रतों में और अच्छी क्वालिटी बने और उत्तम क्वालिटी के बने, उत्तम कोटि के हमारे उसमें भाव बने और हम उन अनुव्रतों को अच्छे से धारण करें। क्योंकि अभी पर्युषण पर्व आ रहे हैं, पर्युषण पर्व में कई सारे नियम हम लोग लेते हैं और अपने आप को हल्का करते हैं। तो इतने सारे नियम जब हम लेंगे, फिर से डाल दो, व्हाट्सएप पे। तो जब हम इतने सारे नियम लेंगे तो दस दिन तो पर्युषण में अपने आप ही पांच अनुव्रतों का पालन होता है। हम्म चलिए हम पढ़ते हैं। थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है इसमें आज उल्टा सीधा। श्रावक के अनुव्रतों के सहायक सात सील व्रत, इनको हम पढ़ेंगे। दिग्देशानर्थ दंड विरति सामायिक प्रोसोधपवासोपभोग परिभोग परिमाण तिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च। फिर से पढ़ते हैं। दिग्देशानर्थ दंड विरति सामायिक प्रोसोधोपवासोपभोग परिभोग परिमाणा तिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च। पढ़िए।
दिग्देशानर्थ दंड विरति सामायिक प्रोषधोपवासोपभोग परिभोग परिमाणातिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च।
हाँ पढ़िए।
दिग्देशानर्थ दंड विरति सामायिक प्रोषधोपवासोपभोग परिभोग परिमाणातिथि संविभाग वृत संपन्नश्च।
दिग्देशानर्थ दंड विरति सामायिक प्रोसोपवासोपभोग परिभोग परिमाण तिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च।
देशानर्थ दंड विरति सामायिक क्रोधोपवास भोग परिभोग परिमाणातिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च।
चलिए आगे। दिग्देशानर्थ, इसका संधि विग्रह हम कर रहे हैं। संधि विच्छेद दिक प्लस देश प्लस अनर्थ दंड, विरति प्लस सामायिक प्लस प्रोसोधपवासोपभोग यानी प्रोथो प्रो, प्रोषोध उपवास प्लस परिभोग यानी उपभोग, परिभोग और परिमाण तिथि यानी अतिथि संविभाग व्रत संपन्नश्च। तो इसके अब हम अर्थ देखते हैं। दिग दिग्व्रत यानी दसों दिशाओं में आवागमन की सीमा निर्धारित करना। देशव्रत ली गई सीमा को कुछ कालावधि के लिए और सीमित करना। और अनर्थ दंडवत निष्प्रयोजन पापरूप क्रियाओं का त्यागना। सामायिक व्रत समस्त पापों से विरत हो एकाग्र चित्त होकर स्वात्म चिंतन करना।
प्रोषोपवास व्रत माह में सात, नौ, तेरह, पंद्रह तिथि में एकासन, आठ, चौदह तिथि में उपवास, उपभोग परिभोग परिमाण व्रत, अनावश्यक उपभोग परिभोग की वस्तुओं का त्यागना, च यानी और अतिथि संविभाग व्रत, अतिथि को आहार दान देकर स्वयं भोजन करना, इन व्रतों से संपन्न यानी सहित अगारी श्रावक है वह व्रत। अर्थ क्या हो गया? वह व्रती दिग्विरति, देश विरति, अनर्थ दंड विरति, सामायिक व्रत, प्रोषोपवास व्रत, उपभोग परिभोग परिणाम व्रत और अतिथि संविभाग व्रत, इन व्रतों से भी संपन्न होता है। अब जो सात सील है कि जो हमने पांच अनुव्रत धारण किए, इन पांच व्रतों में और अच्छी क्वालिटी से हम उसको कर सके और अच्छी क्वालिटी उसमें बन सके, तो हम उसमें तीन गुणव्रत और चार शिक्षा व्रत को और जोड़ते हैं, तो पांच अनुव्रत, तीन गुणव्रत, चार शिक्षा व्रत, टोटल कितने हो गए? बारह व्रत हो गए। कितने हो गए? जो अनुव्रत में और और मिला देते हैं हम तीन गुणव्रत चार शिक्षा व्रत, तो ये बारह प्रकार के व्रत होते हैं। अब पांच अनुव्रत की चर्चा हमने अभी तक बहुत अच्छे से की और सबने बहुत अच्छे से समझा। अहिंसाणुव्रत, सत्याणुव्रत, अचौर्याणुव्रत, ब्रह्मचर्याणुव्रत, परिग्रह प्रमाण व्रत, ये हमने अभी पांच अनुव्रत समझा। अब इसमें बारी आती है आगे तीन गुण व्रत की। पांच अनुव्रत, सात शील व्रत, मूल व्रत अनुव्रत हो गए, इसके उत्तर व्रत मूल व्रतों की रक्षा के लिए करना है। तो अब इसमें जो आया है बारह प्रकार के व्रत में अनुव्रत, गुण व्रत, शिक्षा व्रत। अनुव्रत हमने समझा कि पांच पापों का एक देश त्याग करना थोड़ा थोड़ा अनुव्रत हो गया। गुण व्रत यानी क्या हो गया, अब इसको समझते हैं। गुण व्रत यानी अनुव्रतों का उपकार, गुणव्रत अनुव्रतों का उपकार या अनुव्रतों में वृद्धि, या तो हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं जो अनुव्रतों में और गुण प्रदान करे। क्या करे? जो अनुव्रतों में और गुण प्रदान करे, यानी और अच्छी तरह से विशेषता रूप उसको प्रदान हो और विशेषताएं प्रदान हो कि हम इसको और अच्छे से कर सकते हैं, यानी और विशेषताएं उसमें डाल दो और उसको मौन पूर्वक कर लो और विशेषता डाल के उसको करो।
जो पांच पाप स्थूल रूप से त्यागे हैं उसमें गुणव्रत धारण कर लिया जाएगा तो उसका पालन और अच्छी तरह से हो जाएगा। जो पांच पाप आपने स्थूल रूप से त्याग करे हैं उसमें गुणव्रत धारण कर लो और उसमें गुणों, गुण प्रदान कर दो और गुणों को उसमें घुसा दो तो उसका पालन और अच्छी तरह से हो जाएगा। शिक्षा व्रत यानी मुनिव्रत पालन करने की शिक्षा जिससे मिले। तो अब पहले हम गुणव्रतों के जो भेद है उसको देखेंगे। सबसे पहले तो गुणव्रत के कितने भेद? तीन भेद। एक ये अनुव्रत हमने देख लिया, अब गुणव्रत, दिग्व्रत, देशव्रत और अनर्थ दंड व्रत। ये सीधा हो नहीं रहा है। दिग्व्रत, देशव्रत और अनर्थ दंड त्याग व्रत, गुणव्रत के तीन भेद। अब सबसे पहले हम चल, चलते हैं दिग्व्रत की ओर कि दिग्व्रत क्या है। दिग यानी दिशा, व्रत यानी व्रत। दस दिशाओं में चार हमारी पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, चार हमारी उपदिशा, आठ हो गई, एक ऊर्ध्वलोक और एक अधोलोक। इस प्रकार से दस जो दिशाएं हैं, ऊपर की एक नीचे की एक, तो इन सब में हमें नियम ले लेना है हमेशा के लिए यम कि हम दसों दिशाओं में कितने कितने दूर तक जाएंगे। भारत में जाएंगे, भारत से बाहर जाने का अमेरिका तक जाएंगे, मलेशिया तक जाएंगे, नेपाल तक जाएंगे, और कभी जिसका पासपोर्ट ही नहीं बना और कभी जाना ही नहीं है तो हम भारत में ही घूमेंगे। तो ये आपने दसों दिशाओं में जाने का एक नियम लिया। और अब दूसरा इसमें ये आता है अर्धोलोक ऊर्ध्वलोक। ऊपर हम कहाँ तक जाएंगे? लोक के अग्रभाग तक, क्योंकि हमें सिद्ध बनना है। नीचे लेकिन हम कहाँ तक जाएंगे? नीचे तो नरक है, लेकिन हम कभी-कभी घूमने निकलते हैं तो समुद्र में नीचे तक जाते हैं। कोई-कोई ऐसी चीजें रहती है कि जहां नीचे अंडरग्राउंड जाके भी कई माइन वगैरह देखने के शौकीन होते हैं तो अंडरग्राउंड तक जाना पड़ता है। तो जो हम इस प्रकार के नियम लेते हैं, जो इस प्रकार के जो नियम हम लेते हैं वो सब नियम दिक व्रत में आ जाते हैं कि दसों दिशाओं में चार दिशा, चार विदिशा, ऊपर की एक नीचे की एक नियम कर लेना। ऐसा नियम करने से हमारे अनुव्रत को परिपक्वता मिलती है, पुष्टता मिलती है और वो मजबूत होता है हमारा गुण अनुव्रत। इन गुणों को यदि हम उसमें डाल लेते हैं तो, तो यह दिग्व्रत कहलाता है। आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से। आगे हम चलेंगे देशव्रत की ओर।
हमने देख लिए गुणव्रत का पहला दिग्व्रत, दूसरा देशव्रत। अब देशव्रत बहुत सिंपल, जो आपने दिग्व्रत लिया हमेशा के लिए कि मैं नीचे 500 मीटर तक नीचे जाऊंगा, ऊपर अग्रभाग तक जाऊंगा, दसों दिशाओं में भारत के बाहर नहीं जाऊंगा, इस प्रकार के दिग्व्रत आपने लिए। अब क्या करना है, जो दिग्व्रत आपने लिए, दिग्व्रत के अंदर कुछ समय के लिए छोटे छोटे नियम ले लेना। मान लो दिग्व्रत में हमारा नियम भारत से बाहर नहीं जाऊंगा का है, अब उसमें भी पर्युषण आ रहे हैं, नागपुर से बाहर जाना नहीं है, बॉम्बे से बाहर जाना नहीं है, दिल्ली से बाहर जाना नहीं है, तो अब उसमें भी देशव्रत पर्युषण में कि मैं नागपुर से बाहर नहीं जाऊंगा, ये जो हो गया, आपने जो बड़ा लिए थे उसको थोड़ा संकुचित हमने कर लिया, एक देश कर लिया उसको, वो हो गया देशव्रत। ये देशव्रत दिग्व्रत की मर्यादा आजीवन पर्यंत रहती है और दिग्व्रत देशव्रत के कुछ अंदर में कुछ ले लेना, कुछ समय के लिए, घड़ी घंटा महीना आदि के लिए छोटा व्रत ले लेना, वह क्या होता है, देशव्रत कहलाता है। अब तीसरा आगे हम चलते हैं, देशव्रत दिग्व्रत दो चीज हो गए। जीवन पर्यंत लिए हुए दिग्व्रत में और संकोच करना, छोटा कर लेना, घड़ी घंटा दिन महीना आदि, मोहल्ले बाजार, मोहल्ले बाजार तक भी कर सकते कि मेरे मोहल्ले से बाहर नहीं जाऊंगा, मेरे जो शास्त्री चौक है इससे बाहर नहीं जाऊंगा, मैं बर्डी से बाहर नहीं जाऊंगा, मैं सदर से बाहर नहीं जाऊंगा। इस प्रकार की मर्यादा बाहर के क्षेत्र में करने से महाव्रती के तुल्य का पुण्य लगता है। यदि आपने ऐसा कर लिए तो महाव्रती के तुल्य आपको पुण्य लगता है। तीसरा है, तीसरे की ओर चलते हैं, अनर्थ दंड व्रत। जिसने अपना कुछ लाभ या प्रयोजन तो सिद्ध न हो और व्यर्थ ही पाप का संचय होता हो, ऐसे कार्य को अनर्थ दंड व्रत कहते हैं और उसका त्याग करना बहुत ज्यादा जरूरी है अनर्थ दंड व्रत का। क्योंकि क्या करते हैं कई लोग, बैठे बैठे कोई भी पत्ती तोड़ रहा है पेड़, पेड़ों की, कभी कोई पेड़ ही खुद खोद रहा है, सर खोद रहा है बैठे बैठे, अने जिसमें अपना कोई अर्थ सिद्ध ही नहीं हो रहा है फिर भी उसको करना। नल ठीक से बंद नहीं करना, नल खुला छोड़ दिए, नल को ठीक से खुला ना करके, ठीक से बंद ना करके खुला छोड़ दिए। तो इस प्रकार की जो क्रियाएं हम करते, गैस दूसरा सामान उठाते तक शुरू है, बंद नहीं कर रहे हो, ये जबरदस्ती का जिससे हमें कोई सिद्ध ही नहीं हो रहा कोई प्रयोजन हमारे, ऐसी जबरदस्ती की क्रियाओं को आपको त्याग करना है, वो ही अनर्थ दंड व्रत कहलाता है।
वही जिसमें अपना कोई अर्थ सिद्ध ना हो फिर भी दंड और लग जाए, इसलिए इनको छोड़ना है। सूत्र देखिए, सूत्र में तीनों चीज बताई है, दिग्व्रत, देशव्रत, अनर्थ दंड व्रत। हमें अनर्थ दंड व्रत का ध्यान हर समय रखना है ताकि हमारे अनुव्रत में पुष्टि मिल जाए, हमारे अनुव्रत और अच्छे से पालन हो जाए। अपध्यान, इसमें और दो चार चीजें बताई गई है। अपध्यान, दूसरों का बुरा विचारना कि अमुक हार हो, अमुक को जेल जाना पड़े, उसका लड़का मर जाए, ऐसा खोटा चिंतन जब हम करते हैं तो वो भी अनर्थ दंड व्रत में आ जाता है। आप अभी तो हमने सामान की चीजें ली कि नल गैस शुरू है, जिसका प्रयोजन नहीं है वो चीज हम व्यर्थ में कर रहे हैं, तो वो अनर्थ दंड में आ गया। हमें लाइट की, पंखे की इतनी जरूरत नहीं है, फिर भी पूरे हॉल के लाइट पंखे एसी शुरू है, ये सब अनर्थ दंड में आ गया। लेकिन इसमें और पांच चीजें हैं कि अपध्यान यानी दूसरों का बुरा विचारना कि अमुक की हार हो जाए, अमुक जेल चल जाए, उसका लड़का मर जाए, जो खोटा चिंतन हम कर रहे हैं, ये खोटे चिंतन को भी अनर्थ दंड व्रत कह दिया गया है। बेकार का चिंतन, कोई लेना नहीं देना नहीं उससे हमें अगले वाले से, फिर भी उसके बारे में बुरा चिंतन, बुरा चिंतन कर रहे हैं, तो ये भी अनर्थ दंड व्रत है। बुरा चिंतन, ये सोचिए, वस्तु तो वस्तु, आपके अंदर चल रहे भाव भी अनर्थ दंड है। उसके बाद पापोपदेश, दूसरे को पाप का उपदेश देना कि तू ऐसा व्यापार कर ले, ऐसी सलाह देना जिससे प्राणियों को कष्ट पहुंचे। युद्ध वगैरह के लिए प्रोत्साहन करना, अरे चलना अपन उसको अच्छा सबक सिखाते हैं। जब अभी अभी का ताजा एक विषय, जब हम लोग यहाँ गए थे अभी अरिहंतगिरी, तो कोई मुझसे आके कहा चलो अपन उसको अच्छे से डांटते हैं, उसने ऐसा किया। हमने कहा क्यों डांटना है अनर्थ दंड व्रत, क्यों डांटना है भाई, हम पांच साल से उनको प्यार से ले रहे हैं। कोई एक आधी वस्तु, कोई एक आधी चीज, एक आधी लोग ऐसे रहते हैं ग्रुप में कि जिसे अपने को प्यार से लेना पड़ता है, हम उसको क्यों डांटे? अनर्थ वर्ड, अनर्थ दंड, जबरदस्ती क्यों हमें कुछ बोलना है उनको, हमें पता है उनका नेचर ऐसा है, उनको उस हिसाब से ले लो। तो इस प्रकार के पापोपदेश, किसी को देना कि जाओ तुम उनको डांटो, उस प्राणी को कष्ट पहुंचे, उसका दिल कितना दुखेगा तुम डांटोगे तो। तो इस प्रकार का जो भी हम चिंतन करते हैं और दूसरों को उपदेश देते हैं वो पाप उपदेश है। तीसरी चर्या, तीसरी चीज आती है इसमें प्रमादचर्या। पांच चीजें बताइए। प्रमादचर्या, बिना प्रयोजन यहाँ वहां घूमना, पृथ्वी खोदना, पानी खराब करना, घास तिनके आदि जबरदस्ती तोड़ना, पत्ते तोड़ना, जबरदस्ती कोई कोई अपने सर को ना खुजाते रहते, जबरदस्ती भूमि, भूमि को खुदड़न करते ना, ऐसे सर को करते रहते, कोई पैरों को नीचे से कुरटते रहता है दिन भर। तो ये सारी चीजें जो है ये अनर्थ दंड व्रत है। उसके बाद चौथी आती हिंसा दान, विषैली गैस, अस्त्र शस्त्र आदि हिंसा की सामग्री किसी को उपकरण देना, भेंट में देना, चक्कू आदि। कभी भी हम किसी को गिफ्ट देते हैं तो उसमें कुछ हिंसा की चीजें गिफ्ट ना करें, ये भी अनर्थ दंड में आता है। देखो अनर्थ दंड कहाँ कहाँ होता है। गैस शुरू रख दिए, पंखा लाइट शुरू कर दिए, जबरदस्ती बहुत सारा भोजन बना लिए, ये सब चीजें तो है ही है, लेकिन दुष्रुति, हिंसा और राग आदि को बढ़ाने वाले खोटे शास्त्रों का कथन का सुनना, पढ़ना, देखना। बताओ, यदि आप किसी को अन्य लोगों के कोई शास्त्र जिसमें हिंसा विंसा की बात लिखी हो, खोटी कोई चीज लिखी हो, देव शास्त्र गुरु के विपरीत कोई चीज लिखी हो, और उस शास्त्र को भी आप किसी को भेंट करते हैं तो उसमें भी अनर्थ दंड व्रत का दोषी आपको माना जाएगा। तो आप जब पांच अनुव्रत धारण करते हो तो ये तीन प्रकार के गुणव्रत का हमें विशेष ध्यान रखना है, तब हमारे पांच अनुव्रत के गुणों में वृद्धि होगी, उसमें परिपक्वता आएंगी, दृढ़ता आएंगी, पुष्टता आएंगी, निर्दोष, फिर उसका निर्दोष पालन होगा। यहाँ तक आपको समझ गया होगा कि तीन गुणव्रत। आगे हम चलते हैं चार शिक्षा व्रत की ओर। शिक्षा व्रत चार कौन से? सामायिक, प्रोषोदुपवास, भोग, भोगोपभोग परिमाण और अतिथि संविभाग। हमने दिग्देशानर्थ आधा सूत्र पढ़े अभी। दिग्देशानर्थ दंड विरति, विरति सब में लगा सकते हैं आप, दिग्व्रत विरति, देशव्रत विरति, अनर्थ दंड विरति, आधा सूत्र हमारा हो गया। आधे सूत्र की ओर हम चलते हैं। सामायिक, प्रोषोपवास, भोग, परिभोग, परिमाण, तिथि, संविभाग व्रत संपन्नश्च। यहाँ पे सामायिक, प्रोषोपवास दूसरा, तीसरा भोगोपभोग परिमाण, तीसरा, चौथा अतिथि संविभाग। अब हम एक एक को समझते हैं। पहले तो हम समझते हैं शिक्षा व्रत। शिक्षा व्रत यानी क्या? अनुव्रतों के गुणों में वृद्धि गुणव्रत हो गया। अब जो अनुव्रत पालन करे हो अब उसमें हमें शिक्षा धारण करना है, यानी जिनके पालने से हमें मुनिव्रत की शिक्षा मिलती हो, आगे बढ़ने का और प्रोत्साहन मिलता हो, अपने व्रतों को एक स्टेप आगे बढ़ाने का हमें जिससे उपदेश मिलता हो, उन्हें कहते हैं शिक्षा व्रत। हम यहीं तक नहीं रुक रहे, अब हम क्या कर रहे हैं, और आगे बढ़ रहे हैं। अनुव्रतों में गुणों को तो भर ही दिया हमने, अनुव्रतों में हमने क्वालिटी तो डाली दी गुणों की, अब हमें क्वांटिटी पे नहीं जाना है, क्वालिटी मिल गई, अब उसका उपयोग करो, उस क्वालिटी को, उस क्वालिटी रूप व्रतों का उपयोग करो। तो कैसा उपयोग करना है उसका, कि ताकि हमें मुनि दीक्षा की शिक्षा मिले और हम मुनि दीक्षा शिक्षा आगे बढ़े। तो सबसे पहली बात बताइए, सामायिक शिक्षा व्रत, यानी व्रती श्रावक, जब आपने अनुव्रत धारण कर लिया तो व्रती श्रावक को सुबह शाम दिन में दो बार कम से कम दो घड़ी आत्मचिंतन करना है, सामायिक करना है। आत्मचिंतन की घड़ी है। सामायिक यानी सम प्लस एक, समय में एक हो जाना, यही सामायिक है। स्व से मिलने का समय जो है वह सामायिक है। और आज लोग सामायिक से भाग रहे हैं। सामायिक से भागना यानी स्व से भागना है। क्या कहा कि सामायिक से भागना यानी स्व से भागना है। समाय, समय यानी मेरी आत्मा, और आत्मा में एक में खो जाना सामायिक होता है। स्व के बारे में सोचने का, विचार करने का, चिंतन करने का समय सामायिक है। और यहाँ तक कि आप सामायिक करने बैठे, हम्म, आप देखिए, समझना इसको, आप सामायिक करने बैठे, ऐसे ऐसे विचार आएंगे जो कभी नहीं आए। आत्मा में एक में होने नहीं देंगे वो विचार हमें, वो हमारे बुद्धि पे प्रहार करेंगे नित्य वो विचार। उन विचारों का विरोध करना है, उन विचारों को देखना है, आने दो जाने दो उन विचारों को, जो आ रहे हैं आए, जो जा रहे हैं जाए। उन विचारों के साथ उलझना नहीं है। यदि आप उलझ गए तो एक विचार से दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, एक गुच्छा तैयार हो जाएगा विचारों का।
और फिर उस उलझन को उतारना बड़ी मुश्किल काम होता है। जब आप सामायिक के लिए बैठे और आपका मन इधर उधर भागे तो मन को भी संबोधन करो कि हे मन, कहाँ भाग रहा है? मैं तेरी तेईस घंटे सुनता हूँ, तू एक घंटे मेरी सुबह का सुन नहीं सकता जूम के माध्यम से। मैं यहाँ बैठा हूँ सामायिक करने जूम पे सुनने के लिए, तू रुक, एक घंटे मेरी सुन। उस मन को डांटो बच्चों के जैसे और उसको राइट वे में लाओ मन को। और यदि आपने ऐसा कर लिया, अपने मन को कंट्रोल, कि मन भाग रहा था उसके पकड़ के बिठा लिया, तो आपकी यहीं से सही सामायिक प्रारंभ हो गई समझो, जिसने ऐसा कर लिया। और जो विचारों में खो गया, उलझ गया, तो फिर तो वो उलझ गया। उलझन से तो हमें सुलझन की ओर जाने में बहुत टाइम लगता है। उलझो मत, सुलझो, उलझन से सुलझन की ओर। व्रती श्रावक सुबह शाम कम से कम दो घड़ी आत्मचिंतन करें, यानी अड़तालीस मिनट की सामायिक करें। एक घड़ी चौबीस मिनट का होता है। इससे क्या होता है सामायिक करने से? व्रती के पालन में दृढ़ता मिलती है। अभी बात व्रती की चल रही, पहले हमने खूब व्रतों का देखे, उनकी भावनाएं देखे, भेद प्रभेद सब। अब व्रती का लक्षण, व्रती के भेद और उनको पालन करने में दृढ़ता के लिए कौन से गुणों की वृद्धि, ये सब आ रहा है। आगे जिन कार्यों में उलझा है उनको भी छोड़ने का उसको प्रोत्साहन मिलता है। उनको छोड़ो, आगे बढ़ो। तो क्या बनना है आगे बढ़ के? मुनिव्रत धारण करना है और आगे हमें बढ़ना है। तीनों संध्याएं अथवा प्रातः काल सायंकाल में समस्त पाप कर्मों से विरक्त होकर हमें नियत स्थान पर नियत समय के लिए मन वचन काय को एकाग्र करके सामायिक करना है। इस काल में नमोकार मंत्र आदि पदों का पुनः पुनः नियम उच्चारण करना, समता परिणामों में सहायक होने में वह भी सामायिक है। सामायिक का दूसरा नाम ही समता परिणाम है। सामायिक का नाम क्या है? सामायिक यानी क्या? समता परिणाम। जब आप सामायिक करते हो, पुनः पुनः उसका उच्चारण करते हो, तो आपके परिणाम समता में बनते हैं। सामायिक में शब्द उच्चारण की अपेक्षा चिंतन की मुख्यता है कि बार बार चिंतन करो। हमने मौन साधना में दो दो बार सामायिक प्रतिक्रमण डाला है।
चिंतन डाला है। हमारी सामायिक साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह तक है मौन साधना में, क्योंकि बारह भावना का चिंतन और उसके बाद एक घंटे सामायिक हमने अड़तालीस मिनट की पूरी डाली है। तो सामायिक में शब्द उच्चारण की अपेक्षा चिंतन की मुख्यता है। बाह्य प्रवृत्ति से मुक्त होकर एकत्व का अभ्यास मुख्य है। आपको एकत्व स्वरूपोहम की याद दिलाने वाली सामायिक है। सामायिक के काल तक गृहस्थ महाव्रती के समान होता है। यदि आप चारों प्रकार के आहारों का त्याग कर दो और आप जो वस्त्र मेरे ऊपर पड़े उसको उपसर्ग स्वरूप जानो, जैसे मुनि महाराज सामायिक कर रहे, किसी ने एक कपड़ा लाया उनके ऊपर डाल दिया, वो वस्त्र उनने पहने हैं क्या? उन्होंने पहने हैं क्या वो वस्त्र? पहने नहीं है, वो उपसर्ग स्वरूप उनके ऊपर पड़ा है। इसी प्रकार हे प्रभु, मेरे ऊपर जो वस्त्र पड़े ये सब उपसर्ग स्वरूप पड़े हैं। इस प्रकार का ध्यान हमें करना चाहिए और सामायिक करना चाहिए। चारों प्रकार के आहारों का त्याग कर जितनी देर में हम बैठे हैं सिर्फ उतना ही हमारा, बाकी सबका त्याग, जो वस्त्र हमारे ऊपर है वो भी उपसर्ग स्वरूप है। इस प्रकार का चिंतन करके हमें सामायिक शिक्षा व्रत को धारण करना चाहिए। चलिए आगे चलते दूसरा प्रोसोधोपवास। इसमें प्रोष, उपवास, धोपवास ये शब्द इसमें आए हैं। प्रोसोद अर्थात प्रोसोद यानी क्या होता है? प्रोषद अर्थात पर्व के दिन उपवास करने को प्रोसोद उपवास कहते हैं। पर्व के दिन उपवास करने को। अब पर्व कौन से आते हैं? अष्टमी, चतुर्दशी, अष्टांका, रत्नत्रय, पर्युषण, ये सारे पर्व हो गए। अब इन पर्वों के दिन जो उपवास करता है उसको प्रोसोद उपवास कहते हैं। लेकिन कैसा उपवास? प्रोसोद कब कहलाएगा? वो तो उपवास हो गया आपने करे तो। अब उसको प्रोसोद बनाने के लिए हमें क्या करना है? हमारे व्रत में अष्टमी चतुर्दशी हम उपवास करते हैं, उसको प्रोसोद बनाना, उसको और क्वालिटी प्रदान करना है तो हमें क्या करना चाहिए? हमें क्योंकि क्वालिटी व्रत धारण करना है, हमें हमें क्वांटिटी नहीं देखना है, क्वालिटी व्रत में हमें जाना है। तो हमने गुणों को तो उसमें भर ही दिया, दिग्वत देशवत अनर्थवन, फिर हमने सामायिक को भी ले लिया। अब और मुनि दीक्षा धारण करना है तो आगे हम क्या कर सकते हैं? तो हम अपने व्रतों को प्रोषोद बना सकते हैं। पर कैसे, इसको समझते हैं कैसे। आज मान लो अष्टमी है, तो प्रोसोद कैसा कहलाएगा? आज तो आपने व्रत ले लिए कि हमारा उपवास है, लेकिन इसको प्रोसोद बनाने के लिए कल जो सप्तमी थी, सप्तमी को आपको एकासन करना है, अष्टमी को उपवास करना है और कल जो नवमी आएंगी उसमें भी आपको एकासन करना है, तो आपका प्रोसोद उपवास कहलाएगा। जो सिर्फ उपवास था उसके आगे पीछे एक शब्द लग गया, प्रोसोद उपवास परिमाण, प्रोसोद उपवास शिक्षा व्रत। आपका क्या हो गया? प्रोसोद हो गया वो, यानी उपवास आदि करके आपको अब क्या करना है, चतुर्दशी को उपवास आदि करके एकांत वास में रहकर संपूर्ण सावध योग को छोड़ सर्व इंद्रिय विषय से विरक्त होकर धर्म ध्यान में रहना है, प्रोसोद उपवास है। यानी पर्व के दिनों में पंचेंद्रिय विषयों से निवृत्त होकर चारों प्रकार के आहारों का त्याग करना प्रोसोद उपवास कहलाता है। अतः उपवास के दिन श्रावक को सब आरंभ छोड़ स्नान, तेल, फुलेल आदि त्याग कर चैत्यालय में या किसी एकांत निवास स्थान में, एकांत स्थान में धर्म चर्चा करते हुए उपवास का समय बिताना चाहिए। ये क्या होता है? पुरुषोत्तम उपवास। इसमें जो सत्रह नियम हमारे आ जाते हैं वो नियम भी आप इसमें ले सकते हैं। जैसे हमने दिग्व्रत और देशव्रत देखा, दिग्व्रत में पूरा, तो देशव्रत में हमने उसको और कम कर दिया, हमने और उसको संकुचित कर दिया। जो भारत का था वो नागपुर तक कर दिया, फिर मोहल्ले तक कर दिया, मंदिर तक कर दिया। ये सब चीजें जो हमारे अनुव्रत को पुष्ट कर रही है, उसी प्रकार सामायिक और पुरुषोत्तम उपवास ये भी हमारे व्रतों को पुष्ट करती है। तीसरी चीज, भोग उपभोग परिमाण। भोगोपभोग परिणाम यानी जो खान पान, गंध, माला वगैरह का उपभोग करते हैं, वस्त्र, आभरण, अलंकार, सवारी, मकान वगैरह का जो परिभोग हम कर रहे हैं, जितनी भी वस्तु हमारे उपभोग में आ रही है, तो कुछ समय के लिए अथवा जीवन पर्यंत के लिए उपभोग परिभोग का परिमाण करना, इतने समय तक इतनी वस्तुओं से मैं अपना काम चलाऊंगा, यह उपभोग परिभोग परिणाम व्रत कहलाता है। कि आपने जो नियम लिए आजीवन कि मुझे भारत से बाहर नहीं जाना है, गई तो साल में एक बार अमेरिका जाऊंगी, तो इसमें आपको क्या करना है, और नियम लेना जो प्रतिदिन मैंने किताबों में डाल रखे हैं, प्रतिदिन के सत्रह नियम आपने ले लिए, जीवन पर्यंत सब परिग्रह परिणाम व्रत कर लिया, सीमा बांध ली, अब उसमें अपने को और कम करना है, वो उपभोग परिभोग परिणाम व्रत। भोग और उपभोग, भोग यानी जो एक बार भोग के छोड़ दिया, उपभोग यानी जो चीज बार बार उपभोग में आती है, जैसे वस्त्र, वस्त्र आपने पहने फिर धो के यूज कर लिए, लेकिन भोजन, भोजन भोग में आ गया, खाए पिए छोड़ दिए। उपभोग यानी जो बार बार चीजों को भोगी जाती है। तो जो आपने परिग्रह प्रमाण व्रत लिया था कि मैं चार सौ साड़ी रखूंगी, तीन सौ साड़ी रखूंगी, यहाँ से बाहर नहीं जाऊंगी, भारत से बाहर नहीं जाऊंगी, उसमें जो आपने नियम लिए उसमें और कम करना, उसमें भी और हटा देना, यानी वो जो सत्रह नियम मैंने बताए थे वो सत्रह नियम लेना। सत्रह नियम कौन से? कि भोजन कितने बार करूंगी, कितने जाति के अन्न ग्रहण करूंगी। एक सौ सत्तर अनाज है, हम दस अनाज लेंगे, दो बार लेंगे, एक बार लेंगे। ये हम अभी पर्युषण पर्व आ रहे हैं तो उसमें भी ये नियम हमें लेना है। हम बाहर का भोजन नहीं करेंगे, हम घर का शुद्ध भोजन करेंगे, हम बाहर का मंजन नहीं करेंगे, हम घर का मंजन करेंगे। और षटरस, षटरस कौन से है? दूध, दही, घी, तेल, खारा, मीठा, छह प्रकार के रस है, है ना, सब लोग जानते हैं छठ रस। अब षट रस का पूरा का पूरा परिग्रह हम क्यों बांधे जब हमें मीठा नहीं लेना? कोई ना कोई एक रस का त्याग कर दो आज, कि हम आज मीठा नहीं खाएंगे, आज खारा नहीं खाएंगे, आज तेल नहीं खाएंगे, आज घी नहीं खाएंगे, दूध नहीं खाएंगे, दही नहीं खाएंगे। हो सकता है कोई कोई लोग दही रोज नहीं खाते हो, क्यों रखना है, त्याग कर दो। एक रस के त्यागी हो गए आप, एक रस के त्यागी बन गए यदि दही नहीं खा रहे हो तो। घी नहीं खाओगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, एक दिन आप एक रस के त्यागी बन जाएंगे षटरस में। पहला भोजन सत्रह नियम में, दूसरा षटरस, तीसरा हरियाली। कितने प्रकार की हरियाली हम रख सकते हैं? दस हजार वनस्पति में से दस हरियाली, पंद्रह हरियाली, बीस हरियाली। व्रत में तो एक दो जिसको रखना है, नहीं तो हद पूरी दस हजार वनस्पति का त्याग करके यदि आप करते हो तो उसका फल बहुत लगता है। दाल खा लो, कढ़ी खा लो, बेसन खा लो, सूखे चने खा लो, राजमा खा लो, मटर खा लो, दस दिन दस आइटम झुर्रा खा लो, दस दिन दस आइटम खा लो, कढ़ी खा लो, आमटी खा लो, ये सब खा लो।
मूंग मोगर खा लो। तो हरियाली का पूरी तरह त्याग करके आप पर्युषण पर्व कर सकते हो। चौथी बात आती है पानी। हम पानी कितनी बार पिएंगे? दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार। भाई पचास बार पीने से के बंद से तो बन गया, बंद से तो जो ग- विरक्त हो गया। चार बार, पांच बार, छह बार रख लो। पांचवी बात आती है तांबुल। तांबुल यानी सौंफ, सुपारी, पान आदि जो मुखवास के आइटम है आपके। अब ये मुखवास हमें व्रत में करना है कि नहीं करना है? सौंफ, सुपारी, पान आदि खाना है, नहीं खाना है, और खाना है तो कितनी बार खाना है? ये आपके पांचवा हो गया। उसके बाद छठा, अंग विलेपन, यानी तेल, चंदन, खुशबू आदि की चीजें आपको लगाना है कि नहीं लगाना है, खुद विचार कर लो। तेल है, चंदन है, चंदन तो मंदिर में हम लगाएंगे पर पूरे अंग में नहीं लगाना है हमें, पूरे शरीर में नहीं लगाना है। अब किसी की खुशबू लेना है आपको फूल पत्तों की, क्या नहीं लेना? क्यों उसका हम बांध के रखें? ये सब भोग, भोगो भोग परिणाम व्रत की बात चल रही है अभी अपनी। हाँ, अंग विलेपन छठा। सातवां आ गया पुष्प। फूल का उपयोग करूंगा या नहीं? हमें तो करना ही नहीं है, त्याग कर दो। हमें क्या सर में रोज फूल लगा के जाना है, गजरा लगाना है, माला पहननी है क्या? पुष्प का त्याग। आठवां आता है आभूषण कितने रखना है। दिन भर बड़े बड़े हार तो पहन नहीं रहे हो, एक किलो सोना आपके पास है, एक किलो सोना तो पहन नहीं रहे हो आप। एक माला गले में सोने की चेन, अंगूठी चार पांच आठ दस, कान में, कान के, नाक में एक नथनी या एक बेंदी या एक लौंग, आभूषण इतने रख लो। उसके बाद वस्त्र कितने जोड़ रखना है? वस्त्र कितने जोड़ रखना है आपको? एक जोड़, दो जोड़, तीन जोड़, एक गाउन, एक सूट, एक साड़ी, तीन जोड़, चार जोड़, दुनिया भर के वस्त्रों से तो छूट गए। उसके बाद आता है दस नंबर में वाहन। कितने वाहन का उपयोग करूंगा? मेरे यहाँ दो गाड़ी खड़ी, पर एक बार एक साथ दो गाड़ी में तो जाऊंगे नहीं, एक ही गाड़ी में बैठ के जाऊंगे ना। ढाई सौ ट्रक खड़े हैं, ढाई सौ ट्रक तो नहीं आपको आज चलाना है पूरे, या आपके, आपका कोई मतलब ही नहीं उन ट्रकों से। आपके यहाँ पचास बस चल रही है, कोई मतलब ही नहीं है आपका, तो उससे आपको त्याग कर देना है। एक गाड़ी में हम चलेंगे, एक बाइक या एक फोर व्हीलर, या हमें कहीं जाना है आज तो उस बस के लिए एक, या ट्रेन या फ्लाइट, उसका हमें रख के सब वाहनों का त्याग। ग्यारह नंबर शयन। कितने पलंग या भूमि में शयन करोगे? दुनिया के पूरे पलंग का बंद क्यों बांधना है आपको? पूरे पलंग में सोने वाले हो? घर के पूरे बेडरूम में सोने वाले हो क्या? एक बेडरूम, एक पलंग, एक गद्दी, नीचे सोना है तो एक चटाई।
उसके बाद आसन, दिन भर सोफा में बैठे रहना है, कुर्सी में कि चटाई में, विचार कर लो सोफा में बैठना है कि नहीं। आज सोफा पे बैठने का त्याग, सोफा के पास स्टूल रख लो, स्टूल में बैठो, चेयर रख लो, चेयर में बैठो, चटाई रख लो, नीचे बैठ सकते हो, चटाई में बैठो। उसके बाद तेरह नंबर में आता है गीत। संसारी गीत गाऊंगा या सुनूंगा या नहीं। पिक्चर देखने जा रहे हो क्या? टीवी में पिक्चर के गाने पारस के अलावा कोई कुछ लगाता नहीं, यहाँ तक कि लोग पारस भी नहीं लगा रहे जब से जूम में जुड़े हैं, टाइम ही नहीं है लोगों को पारस भी देखने का। दिन भर क्लास चल रही है, दिन भर ये सुनना वो सुनना ये करना, तो संसारी गीत गाऊंगा या सुनूंगा नहीं, इसका भी त्याग। उसके बाद नृत्य, संसारी नृत्य देखना करना या नहीं। रोज रोज तो आप ना, नाट्यशाला नहीं जा रहे देखना, और देख भी रहे तो मात्र धर्म का देख रहे तो धर्म के नाटक की छूट, बाकी नृत्य नीलांजना के नृत्य की छूट, बाकी नृत्य त्याग। उसके बाद स्नान, स्नान में कितनी बार करूं? पर्युषण पर्व में एक बार स्नान, एक बार स्मॉल स्नान, यानी छोटे हाथ पैर सिर्फ हमें धोना है। स्मॉल स्नान, हाफ स्नान, कटी से नीचे का स्नान आप रख सकते हो। उसके बाद ब्रह्मचर्य, दस दिन में पर्युषण में ब्रह्मचर्य व्रत पालन करूंगा और आज भी मेरा ब्रह्मचर्य है। ऐसा सोलह नंबर, सत्रह नंबर दस दिशा है, कितनी दिशा में जाना आना करूंगा, जो अभी हमने गुण व्रत देखे दिग्व्रत, उसी में थोड़ा संकुचित करोगे तो देश व्रत, और उसी में अनर्थ नहीं करोगे तो अनर्थ दंड व्रत का त्याग। इस प्रकार से जो सत्रह नियम है श्रावक के, भोजन वाहन शयन स्थान पवित्रांग कुसुमेशु तांबुल वसन भूषण मन्मथ संगीत गीतेषु, ये जो सत्रह नियम है इसको यदि आप और संकुचित कर लिए है तो भोगो भोग परिणाम व्रत में पुष्टि हो गई, शिक्षा व्रत में आप आगे बढ़ गए, मुनि दीक्षा व्रत धारण करने योग्य हो गए, महाव्रती का फल अनुव्रती में पा रहे हो, एक पे एक फ्री। अनुव्रत धारण करो, महाव्रत का फल पालो। बहुत बढ़िया। आगे हमारे ये तीन हो गए उपभोग परिभोग परिणाम व्रत। अब आगे उसमें आ रहा है अतिथि संविभाग। अतिथि जो बिना तिथि के आए वो अतिथि, अतिथि यानी जो बिना तिथि के आए वो अतिथि, यानी जो अपने संयम की रक्षा करते हुए विहार करता है उसे अतिथि कहते हैं। अपने संयम की रक्षा करते हुए विहार करता है वो अतिथि है। अतिथि संविभाग व्रत, जिसके आने का कोई निश्चित तिथि नहीं है वो अतिथि। मोक्ष के लिए तत्पर संयमी पात्रों को अतिथि को शुद्ध चित्त से निर्दोष आहार, औषधि, कमंडल, पीछी, शास्त्र, वसति का दान देना अतिथि संविभाग व्रत है। मान लो हमने भोजन बनाया, शुद्ध भोजन, अपने लिए भोजन बनाया। पहले हमें क्या करना है, हमें पहले द्वारा प्रेक्षण करना है। द्वारा प्रेक्षण करना यानी क्या करना, कलश लेके बाहर खड़े हो जाओ, कोई मुनि महाराज त्यागी व्रती तो नहीं आ रहे हैं, उनका परगहन कर लो, उनका परगहन कर लो कि मैं पहले द्वारा प्रेक्षण करूंगा फिर भोजन करूंगा। कोई मुनिराज तो नहीं पधार रहे, किसी व्रती को मैं पहले भोजन कराऊंगा फिर भोजन करूंगा। अपने भोजन में से उचित विभाग करके श्रावक श्रेष्ठीगण को भोजन कराना, ये अतिथि संविभाग है कि आपने उचित विभाग करके अपने अतिथि के लिए रखा जो बिना तिथि के आ गया है वो। और ये नहीं हो रहा है, आप खड़े थे द्वार पे, कोई मुनि महाराज, आरिका माता, कोई श्रावक श्रेष्ठी नहीं आया, तो आपको क्या करना है, भोजन की बेला टालकर भोजन के पहले चिंतन करना है। कैसा चिंतन करोगे आप? भोजन की बेला टाल दो कि इतने बजे महाराज जी निकलते, साढ़े नौ से साढ़े दस, एक घंटे की बेला टाल दो, साढ़े दस बजे आप भोजन करने बैठो, शायद जब तक कोई आ जाए तो अतिथि संविभाग व्रत आपका पालन हो जाए। तो क्या करना है आपको, भोजन की बेला टाल कर पहले चिंतन करना है। कैसा चिंतन करोगे? दोनों हाथ जोड़ो, आराम से पालती लगा के बैठो भोजन के लिए, और मध्य लोक में जितने भी मुनि, आरिका, क्षुल्लक, एलक जी मेरे यहाँ तो नहीं पधारे, मेरे यहाँ नहीं पधारे, नहीं पधार सके, लेकिन मेरा भावना है कि उन सबका निरंतर आहार हो, फिर वह आहार ग्रहण करे। क्या करना भावना बाणा है कि मध्य लोक में जितने भी साधु संत है सबकी आहार क्रिया निरंतराय हो। ऐसा करता है तो उसको अतिथि संविभाग व्रत का क्या लग जाता है, पुण्य। वो अतिथि संविभाग व्रत कहलाता है। देखो कुछ ना कुछ नहीं करना है, हिड्डा लगे ना फटकरी, रंग चौका का चौका।
मात्र आपने भोजन बनाए हैं, भोजन की बेला टालना है और चिंतन करना है बस कि मध्य लोक के सभी साधु संत जितने भी है सबका निरंतर आहार हो। इतनी सी भावना आपको महाव्रती की शिक्षा देती है और आपका अतिथि संविभाग शिक्षा व्रत का पालन कराती है। अतिथि संविभाग शिक्षा व्रत का पालन आपका कराती है। उस बेला को टालकर निरंतर आहार हो, फिर आहार ग्रहण करना, ऐसे करने से अतिथि संविभाग व्रत होता है। व्रती श्रावक इन सात में भी संपन्न होता है, ये सात हो गया, और इनमें संपन्न होता है तो बारह व्रतधारी कहलाता है। क्या यदि इस प्रकार का सब अभी अतिथि संविभाग व्रत भी हमने समझा, तो इस प्रकार से जब हम उत्तम मध्यम जघन्य के भेद से सुपात्र जो तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम सुपात्र मुनि है, मध्यम सुपात्र व्रती गृहस्थ है और जघन्य सुपात्र अव्रती श्रावक है। तो इस प्रकार के लोगों के हम भावना रखें, उन्हें भोजन आदि कराते हैं तो अतिथि संविभाग अपने दो लोग के भोजन में से आपने समान विभाग करके अतिथि को खिला दिया तो आपका अतिथि संविभाग व्रत का पालन हो गया। इस प्रकार से हमने जो पांच अनुव्रत धारण किए, अहिंसा अनुव्रत, सत्यानुव्रत, अचौर्यानुव्रत, ब्रह्मचर्यानुव्रत, परिग्रह प्रमाण व्रत, इन व्रतों को पुष्ट करने के लिए हमने तीन गुणव्रत और चार शिक्षा व्रत को धारण किया। गुणव्रत यानी क्या हो गया, हमने अनुव्रत में और क्वालिटी भर दी और गुणों को भर दिया। अब जब हम गुण से भर गए तो आगे बढ़ेंगे, मुनि दीक्षा की ओर हमारा स्टेप जाएगा, शिक्षा व्रत, फिर हम आगे की शिक्षा धारण करेंगे, वो हमारा शिक्षा व्रत कहलाएगा। ये सात सील कहलाते हैं, तीन गुण व्रत, चार शिक्षा व्रत, पांच अनुव्रत में सात सील व्रत मिल गए तो बारह व्रत के धारी आप हो गए। हिड्डा लगाना फिटकरी, रंग चोखा का चोखा। अनुव्रत में सात चीज जोड़ दी आपने, यानी यत्नाचार पूर्वक विचार पूर्वक क्रिया कर लेना, ये ही व्रत है। व्रत विचार पूर्वक अच्छे से शोधबीन करके अच्छी भावना भाके करना, ये बारह व्रत है। आप इस प्रकार से बारह व्रतों को पालन कर सकते हो। आगे आता है व्रती की संलेखना धारण का उपदेश। टाइम बहुत हो गया, आज एक ही श्लोक रहना देते हैं अपन, एक ही में अब बहुत हो गया, ये तो मुझे लग ही रहा था आज टाइम लगेगा। कल विषय आएगा हमारा संलेखना का, हो सकता है कल हमें भी इसमें टाइम लगे। मेन सब्जेक्ट है हमारा संलेखना, जो हमारे जीवन का अंतिम फल, अंतिम परीक्षा फल कोई होता है तो वो संलेखना होता है। कल बहुत अच्छा विषय हमारा चलेगा, संलेखना का विषय, ठीक है। तो आज हम यहीं पे करते हैं दी मंगल करते हैं 21 नंबर श्लोक पे। हम आराम से चलने देते हैं, जो बच जाएंगे व्रतों के बाद ले लेंगे, पर्युषण के बाद ले लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है जो बचेंगे। चलिए बोलिए द्वादशांग जिनवानी माता की जय हो, जय हो, जय हो। जिनवानी स्तुति। निज निधि निज में बताई, यह अनंत उपकार है, इसलिए जिनवानी माँ को वंदना सत बार है, इसलिए जिनवानी माँ को वंदना सत बार है। बोलिए द्वादशांग जिनवानी माता की जय, पंच परमेष्टि भगवान की जय, आचार्य उमा स्वामी महाराज की जय, Tatwarth Sutra मोक्ष शास्त्र ग्रंथ की जय। सभी साधु संतों को नमस्तु, सभी आरिका माताओं के चरणों में वंदनामी और सभी छुल्लक जी एलिक जी को एलक जी को इच्छामी तथा सभी दीदी जी भैया जी को वंदना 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 और सभी को जय जिनेन्द्र। सबको क्षमा, सबसे क्षमा, उत्तम क्षमा। दोनों हाथ रख लेंगे। ओम सुखम, ओम सुखम, ओम सुखम, ओम शांति ही शांति शांति, ओम शांति ही शांति शांति। बोलिए आदिनाथ भगवान की जय। आशा करते हैं आप सबको अच्छे से समझ में आ रहा होगा।